नमस्ते प्यारे बच्चों, स्वागत है आपका आज के इस क्लास में। बैंकिंग एवं वित्तीय प्रणाली पढ़ रहे थे, है ना। कल हमने CRR, SLR के कुछ नए आयाम भी समझे थे और LOANABLE FUND के बारे में भी समझा था। तो स्टार्ट करें। लो साहब, बैंकिंग एवं वित्तीय प्रणाली। और मैं ये बेटा तुमसे आशा करता हूँ कि जो जो पढ़ा रहे हैं ना उनको तुम अवश्य रिवाइज करते जा रहे होंगे, है ना। पिछले दो दिन में पढ़ा, एक बार मैं पुनः बता देता हूँ आपको। देखो हमने बेसिकली क्या देख लिया था, CRR के बारे में देख लिया था, हमने SLR के बारे में देख लिया था, हमने बेटा reporate को बहुत प्यारे तरीके से समझा था। और जबकि ये रिवर्स reporate और reporate बेटा अपन मुद्रा जो मौद्रिक नीति पढ़ेंगे ना उसमें और बहुत अच्छे से समझेंगे। पर मेरा उद्देश्य था कि आपको एक बार बैंकिंग का पढ़ रहे हैं तो इनके बारे में थोड़ा विषय ध्यान में आ जाए, ठीक है। फिर हमने बेटा ये M S, MSFR भी समझ लिया था, ठीक है ना। इन्हीं को जोड़ते हुए हमने reporate, reverse reporate भी समझा था। एक बेटा हमने कॉल रेट और ओवरनाइट रेट भी समझा था। मतलब इसी डायग्राम से हमने काफ़ी सारी चीज़ें समझ ली थी। अब आप एक काम और करना, क्या करना, होमवर्क और करना। क्या होमवर्क करना, ये जो मैंने डायग्राम बनाया है इसको बनाना, ठीक है ना, बनाना और ये सारे पुटअप करना। कौन कौन सी चीज़ पुटअप करोगे, MSFR put up करना, इसमें CR/OR put up करना, ठीक है। फिर हमने बेटा बैंक रेट के बारे में भी समझा था, ये क्या होती है। फिर हमने एक कासा रेशो के बारे में समझा था, और फिर हमने बेटा प्रतिभूतियों के बारे में समझा था, और फिर हमने LOANABLE FUND के बारे में समझा था। ये पिछले दो दिन में जो हमने पढ़ा था ना वो सारी बातें हैं। और हम अब किस पर आ गए, PSL पर, प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग प्रोग्राम के बारे में आप समझेंगे, ठीक है। <clears throat> नोट्स बना रहे हो ना आप सब, नोट्स नहीं बनाओगे, रिवाइज नहीं करोगे तो देखो मैंने तो कर लिया है जो स्टेप उठाना था, लेकिन उस स्टेप का फ़ायदा ये बड़ा व्यर्थ जाएगा यदि बेटा तुम सबने ये तैयारी जिस तरीके से मैंने बताया वैसे नहीं किया तो, है ना। फिर मैं तो क्या सोचूंगा बेटा कर्म किए जाओ, बच्चे करे तो ठीक, नहीं करे तो ठीक। ऐसा होना चाहिए क्या? नहीं होना चाहिए ना। तो इसको एक बार भैया रिवाइज। अच्छा आप सभी जानते हैं दो दिन अपनी क्लासेस नहीं रहने वाली हैं, सैटरडे संडे क्यों नहीं रहने वाली हैं? इस सैटरडे संडे को, इस सैटरडे संडे को आपको क्या करना है, आपको मेरे प्यारे बच्चों जो पढ़ाया है उसको रिवाइज़ करना है, ठीक है ना। सैटरडे संडे को रिवाइज़ करना है। और आपको एक सूचना और दे दूं मैं सभी को, <clears throat> मंडे से, मंडे से डेली एक घंटा या एक घंटे के आसपास जो भी रहेगा, इसमें हम क्या करेंगे आपके साथ, मैंने सोचा बेटा प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस तुम तो पता नहीं देखोगे नहीं देखोगे, मैं ही तुम्हारे साथ दिखवा लेता हूँ। हम जितने भी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस आपके UPSC में आए हुए हैं ना <clears throat> उसको करेंगे।
और सी सेट के भी करेंगे, ठीक है ना। सी सेट के भी सारे क्वेश्चंस करेंगे और प्रीवियस ईयर के जो भी क्वेश्चन आए हैं सारे डिस्कस करेंगे। और इनिशियली अपन स्टार्ट कर देंगे इकोनॉमी से, है ना। इकोनॉमी में अब तक जितने भी पिछले 10-12 साल के क्वेश्चंस आए हैं सारे एक एक लेके चलेंगे और डिस्कस कर लेंगे। और उससे पहले ब्रीफ क्या बातचीत कर लूँगा भैया कि कैसे स्ट्रैटेजी रही है, कितने कितने प्रश्न किस टॉपिक पर आए हैं, वो सभी बातें हम कर लेंगे, है ना। तो कल इस पर भी ध्यान देना। और मंडे से मंडे से तो आप और हम जुड़ ही जाएंगे, ठीक है ना। मंडे से तो आप और हम जुड़ जाएंगे, एक नया सेशन और स्टार्ट हो जाएगा अपना प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को रिवीजन वाला, उसको सॉल्व भी करते चलेंगे, उसको अवश्य देखना। देखो हमने, मैं आज इसको बाइफिकेशन कर रहा था तो उसमें मुझे दो तीन चीज़ें पकड़ में आई। जैसे मैंने देखा कि भैया 2019 में एक प्रश्न आया था अपना पंचवर्षीय योजना जो हमने पढ़ी थी ना अभी, उसमें से बड़ा अच्छा सा एक बड़ा प्यारा सा क्वेश्चन आया था। और मैंने देखा कि पिछले तीन चार साल में दो बार भैया आपके फाइव ईयर प्लान के क्वेश्चन आए और वो ज़्यादा टफ क्वेश्चंस नहीं है, थोड़ा सा लॉजिकल अपना रीजनिंग यूज़ में लेंगे तो उन प्रश्नों को आप आसानी से कर पाएंगे और वो क्वेश्चन आपके लिए बोनस रहेंगे। और अपन ने बहुत डीप में जाके विशद रूप से पढ़ा है, है ना। चलो आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। आज हम देखेंगे प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग, प्राथमिकता क्षेत्र ऋणदान कार्यक्रम। अगर मैं शब्दों पे जाऊं बेटा कि कई बार कहते हैं अरे बच्चों तुम्हारी प्राथमिकता क्या है, कभी मम्मी पापा लड़ते होंगे ना, अरे तुम्हारी प्राथमिकता तय करो, गली मोहल्ले में डोलना ही काम है, कोई पढ़ाई लिखाई भी करना है, बड़े कोई तो प्रायोरिटी बनाओ लाइफ की। तो प्राथमिकता मतलब ऐसा काम जिसको आप सबसे ऊपर रखते हैं, है ना। तो इनमें भी देखो ऋण दान कार्यक्रम, देखो शब्दों को यदि आपने अच्छे समझ लिया तो मुझे लगता है कि आधी डेफिनेशन तो आप वैसे ही समझ जाओगे। प्राथमिकता क्षेत्र ऋणदान कार्यक्रम मतलब ऐसा क्षेत्र है जो बेटा प्राथमिक पे रहना चाहिए, जिसको आपको सर्वोच्च वरीयता देनी चाहिए, उस क्षेत्र में ऋण देने का कोई कार्यक्रम है, ठीक है ना। कौन सा? Priority sector lending programme. चलो आगे चलते हैं। अब मेरी बात समझना, थोड़ी सी कहानी इसकी स्टार्टिंग से लेते चलें कि भैया इस ये आ कहाँ से गया था उसको भी समझ लें। सेट है। देखो बेटा, हम सभी जानते हैं ये जो बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ था ना, इस राष्ट्रीयकरण से पूर्व क्या समस्या थी बेटा, ये जो बैंक थे ना, ये बैंक जो थे, इस बैंक में लोन देने का या जो धन इनके पास होता था उसका फ़ायदा मुख्य रूप से कौन लोग उठाते थे? जो बेटा बैंकों के प्रबंधन में डायरेक्ट और इनडायरेक्टली जुड़ा हुआ करते थे। आपको यदि ध्यान हो तो बेटा ये इससे पहले क्या हुआ करता था, यदि बैंक में कोई मैनेजर है तो उसके घर वालों को सबको खूब लोन मिलते थे, है ना, और बाकियों को लोन मिलते थे, पास ही नहीं होते थे। तो भैया उनको भी ब्रह्मा जी की तरह, भगवान जी की तरह पूजा करते थे पहले बैंक वाले को, है ना। तो बेटा क्या करते थे, डायरेक्टली और इनडायरेक्टली खूब बेनिफिट उठाया करते थे, है ना। अब क्या था बेटा, कृषि, अब कृषि हुआ आपके और अन्य प्राथमिकता वाले क्षेत्र हुए, और देश की अर्थव्यवस्था में इनके महत्व के बावजूद भी इन लोगों को लोन बहुत कम मिलता था।
किस पर? कृषि और दूसरे प्राथमिकता क्षेत्रों पर। हम जानते हैं कि बेटा सौ रुपये बैंक के पास पहुंचा, अब मैनेजर साहब ने क्या किया, सारे भैया मिलने जुलने वालों को कितना कर दिया, साठ रुपये तो भैया मिलने जुलने वालों को लोन दे दिया। अब बचा कितना, चालीस रुपये। चालीस रुपये में उसका जचा तो जचा, नहीं जचा तो जचा, लोन दिया तो दिया, नहीं दिया तो नहीं दिया। अब कोई कृषि क्षेत्र वाला है, किसी ने मतलब सपोज करो कोई फैक्ट्री वाला है जिसको प्रोडक्शन करना है, कोई बेटा कोई लघु उद्योग वाला है, वो इनके पास आता है ना तो मना कर देता था नहीं है लोन, ख़त्म हो गया, जच गई तो देगा नहीं तो नहीं देगा। और यही जो सारे सेक्टर थे आपके, जैसे कि भैया हम देखते हैं ना बेटा आपका primary sector, secondary sector, tertiary sector. अरे भैया जब तक ये तीनों सेक्टर नहीं बढ़ेंगे तब तक हमारी अर्थव्यवस्था में ग्रोथ होगी क्या? नहीं होगी। अच्छा हाँ, एक बात और बता दूं बेटा, जो मैं प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस देख रहा था ना, तो उसमें बेटा जो शब्दावली है ना हिंदी की, वो ज़बरदस्त रूप से हो रही है। ट्रांसलेशन ऐसा कर रखा है उन्होंने कि क्या बताएं बेटा कि आधी बुद्धि तो तुम्हें उसी में लगानी पड़ जाएगी प्रश्न को समझने में। तो देखो मैंने ये जितना भी हिंदी का रिजल्ट आ रहा था ना, तो मेरा मन तो ऐसा था कि या तो बेटा अपन पीएम बन जाएं, और पीएम बन के क्या कर दें कि भैया ये जो आपकी UPSC के पेपर बनेंगे ना, ये पहले बनेंगे हिंदी में, है ना, हाँ, और इस हिंदी को पेपर को आपको ट्रांसलेट करना है इंग्लिश में। और अभी क्या होता है, इंग्लिश में पेपर बनता है और वो ट्रांसलेट होता है हिंदी में, है ना। अगर इतना सा भी कर देना ये कि हिंदी में पेपर बनाओ और इंग्लिश में ट्रांसलेट कर लो, तो बेटा आधी समस्या का समाधान हो जाएगा। ये हिंदी वाले जो हम चिल्लाते हैं ना कि साहब सिलेक्शन नहीं हो रहा, सिलेक्शन नहीं हो रहा, सिलेक्शन नहीं हो रहा, अरे तुम इतनी क्लिष्ट, इतना इतना भयंकर, इतना उसका ट्रांसलेशन के रूप में ऐसा भैया प्रताड़ित कर देते हो बच्चे को, पढ़ने के बाद आधा दिमाग तो उसका ठनक ही जाता है कि ये क्या दे दिया। पहले तो उस भैया ट्रांसलेशन को हिंदी में दे रखा है, उस हिंदी को ही समझो, और फिर भैया उत्तरों को छांटो, और उत्तरों में भी बेटा ऐसी लाइनें दे देते हैं ट्रांसलेशन करके कि आप रिलेट करो कि बेटा क्या है, क्या लफड़ा है इसमें। और आप जानते हैं कि चारों जो ऑप्शन है ए बी सी डी, उनमें मात्र एक धागे भर का अंतर होता है सही और गलत होने का। तो कैसे आप बेटा जज करोगे कि बेटा हिंदी माध्यम के विद्यार्थी अधिक से अधिक इसमें प्री में पास हो जाएं? आधे ज़्यादा विद्यार्थी तो मुझे लगता है दो तीन प्रश्नों की गलती या दो तीन प्रश्न जो उनके गलत हो जाते हैं इस ट्रांसलेशन की वजह से, उसी कारण से भैया पेपर क्लियर नहीं कर पाते होंगे, है ना। तो चलो कोई नहीं, हम तो लेकिन अभ्यास करेंगे, अब जैसी भी परिस्थिति उसी परिस्थिति को संभालेंगे। तो कहाँ पर थे बेटा कि तीन सेक्टर हैं अपने, प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शरी। अरे भैया इन सेक्टर में यदि बैंकों ने लोन नहीं दिए तो देश की ग्रोथ होगी क्या? संभव ही नहीं होनी, ठीक है। तो ये स्थिति बेटा कब की थी? राष्ट्रीयकरण से पहले का ये सिनेरियो था, समझ गए। तब देखो 1965 में क्या हुआ, 1965 में पहली बार एक कार्यक्रम स्टार्ट किया गया। अब बेटा कुछ तो काम करते ही थे, खाली तो बैठे नहीं रहते थे, तो इनने सोचा कि 1965 में काम करते हैं, एक स्कीम लेके आते हैं, क्रेडिट ऑथोराइजेशन स्कीम। क्या? Credit authorisation scheme. बेटा इसको हिंदी में लिखना आप, साख अधिकृति अधिकृतीकरण योजना। क्रेडिट से साख, ऑथराइजेशन अधिकृत जो बोलते हैं अधिकृतीकरण, और स्कीम मतलब योजना। क्लियर है? ये स्कीम लेके आए बेटा। इसके अंतर्गत क्या होता था, जो बेटा व्यापारिक बैंक है, जो बेटा ये कमर्शियल बैंक है, इन कमर्शियल बैंकों के लिए आवश्यक कर दिया कि आपको प्राथमिक क्षेत्रों को, प्राथमिक क्षेत्रों को ऋण अधिक देना पड़ेगा। बेटा ऋण देना बढ़ाओ, इन्होंने बोला। इन्होंने जब कैलकुलेट किया कि बेटा प्राइमरी सेक्टर को तो लोन ही नहीं दे रहे, अब प्राइमरी सेक्टर कौन से वह भी देखेंगे। जब लोन ही नहीं दे रहे तो हमारे यहाँ देश की ग्रोथ कैसे होगी? तो बेटा एक क्रेडिट ऑथोराइजेशन स्कीम निकाली, इसको लागू किया, साख अधिकृत योजना की भैया आपको प्राथमिक क्षेत्रों में ऋण अधिक देना है। ये कब की बात है? उन्नीस सौ पैंसठ की। चलो और आगे बढ़ते हैं। फिर बेटा साल आ गया तीन साल बाद उन्नीस सौ अड़सठ। कौन सा साल आ गया? उन्नीस सौ अड़सठ। उन्नीस सौ अड़सठ में क्या हुआ बेटा, इन्होंने एक नई चीज़ और चालू कर दी। सरकार ने बोला सोशल बैंकिंग। कब चालू कर दी? 1968 में। देखो ये सारी बात मैं राष्ट्रीयकरण से पहले की आपसे कर रहा हूँ ना बेटा। सोशल बैंकिंग, सामाजिक बैंकिंग शब्द से देख लो बेटा कि भैया ऐसी बैंकिंग कर रहे हैं कि समाज का हर व्यक्ति कैसे भी जुड़ जाए, इस प्रकार की बैंकिंग कर रहे हैं। या समाज में बेटा जो जो आपके काम है, पैसे लेने के लिए आपको आवश्यकता पड़ती है, मकान दुकान धंधा पानी करने के लिए, वो भैया कैसे भी करके उस बैंकिंग में आपको मदद कर दिया जाए। मतलब कि बैंक के इस प्रकार के प्रबंधन की इनने बात करी कि एक व्यापक सामाजिक हित में क्या हो सके बेटा, समन्वय स्थापित हो सके। ऐसी बैंकिंग करो जिसमें व्यापक सामाजिक हित में समन्वय स्थापित हो सके, ऐसी बैंकिंग करने की इसमें बात करी थी, समन्वय स्थापित हो, ये सोशल बैंकिंग में बात करी थी। फिर आपने उन्नीस सौ उनहत्तर तो आ ही गया था, आप सभी जानते हो बेटा, उन 1969 में आपके बैंकों का नेशनलाइजेशन कर दिया था, चौदह बैंकों का, चौदह जो हमारे बड़े बैंक के थे, ठीक है बेटा। अब जैसे ही ये बैंकों का नेशनलाइजेशन किया, और किया तो इसीलिए था ना कि बेटा ये जो बैंक थे मौज उड़ा रहे थे, तो इन्होंने बोला कि तुम भैया हमारे गांव के क्षेत्रों में, ग्रामीण क्षेत्रों में और अर्ध ग्रामीण मतलब अर्ध सॉरी अर्ध शहरी क्षेत्रों में तुम पहुंच जाते ही नहीं हो, वहाँ के लोगों को संभालते ही नहीं हो, तुम तो उठ के भैया गांव में जाके लोन दें, गांव में किसी किसान को लोन दें, वो काम तो करते ही नहीं हो, वहाँ पर बैंक की ब्रांच खोलने का तुम्हारा मन ही नहीं करता, तुम तो बस ये कहते हो भैया उनको पैसा नहीं है, बैंक में जमा नहीं कराएंगे। भैया कैसे फिर सामाजिक बैंकिंग को हम बढ़ाएंगे, समझ गए? ये बात भैया राष्ट्रीयकरण के मुद्दे में खूब उठी थी, तभी तो बेटा हमने नेशनलाइजेशन कर दिया था और उनको बोला कि अब आप अपनी शाखाओं का प्रसार कहाँ कहाँ और करें बेटा, ग्रामीण और अर्ध शहरी क्षेत्रों में भी करें, समझ गए? 1970 में जाके प्रोसेस स्टार्ट भी हो गया था एक तरीके से। फिर आ गया बेटा साल 1970। अब 1970 में क्या हुआ, जो आप LOANABLE FUND है ये तो आप समझते हैं ना, LOANABLE FUND क्या होता है। LOANABLE FUND हमने देखा था ना कि भैया बैंक के पास सौ रुपये है तो सौ रुपये में से CRR के लिए भी हम कुछ पैसा रखते हैं, SLR के लिए भी कुछ पैसा रखते हैं, फिर हमारे पास कुछ पैसा बच गया तो वो पैसा जो बच गया वो हमारा क्या हो गया, जैसे LOANABLE FUND हो गया, ठीक है ना। अब इसमें से हम क्या कर सकते हैं, लोन वितरित कर सकते हैं।
तो बेटा इन्होंने 1970 में एक बात बोली कि साहब आप एक काम करें, क्या काम करें कि ये जो आपके पास LOANABLE FUND है ना, ये जो LOANABLE FUND है, इस LOANABLE FUND का एक निर्धारित प्रतिशत, क्या एक निर्धारित प्रतिशत आपको किन क्षेत्रों में देना पड़ेगा, प्रायोरिटी सेक्टर में देना पड़ेगा लोन का। समझ गए कि हमने देखा था 100 रुपये अगर बैंक की एसेट थी, उसमें से हमने देखा कि 6 रुपये तो चले गए बेटा CRR में, 28 रुपये चले गए इसमें, तो बेटा 28 और 6 हो गए 34, 34 रुपये इसमें चले गए, बच गए आपके कितने, 66 रुपये। तो बेटा 66 रुपये जो LOANABLE जैसे फंड बचा हुआ था, इसमें से इन्होंने बोला कि अब इसमें से आपको अपना अधिकतम हिस्सा किसको देना है, प्रायोरिटी सेक्टर पे देना है, प्राथमिक क्षेत्र को देना है। अब प्राथमिक क्षेत्र कौन से मैं आपको अभी बताऊंगा, प्राथमिक क्षेत्र कौन से अभी समझ जाओगे, ठीक है। 1970 तक की कहानी ध्यान में आ गई कि आपको सरकार ने बोल दिया कि प्राथमिकता क्षेत्र में आपको आवंटित करना है अधिक से अधिक लोन। और यदि मैं भाषा में इसको बोलूं कि उन्होंने बोला कि बेटा एक निर्धारित प्रतिशत अंश आपको उत्पादन के उन क्षेत्रों में देना पड़ेगा, उन भौगोलिक अंचलों और समाज के उन समूहों को आवंटित करना पड़ेगा, ठीक है ना, जिन्होंने सरकार ने प्रायोरिटी सेक्टर के रूप में क्या कर रखा है, मान्यता दे रखी है। समझ गए ना। और ये जो कार्यक्रम चालू हुआ था ना बेटा 1970 में, इसी को हम क्या बोलते हैं, प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग प्रोग्राम। अच्छा मुझे बताओ ये कार्यक्रम कब चालू हुआ था? बिल्कुल सही, 1970 में। कब चालू हुआ था? 1970 में। देखो बच्चों, मैं खुद बड़ा आतुर हूँ लाइव क्लासेस लेने के लिए। जब मैं अब लाइव लेता हूँ ना, तो अब मुझे ऐसा अनुभव होता है कि बेटा मैं ऑफलाइन नहीं करा रहा हूँ, अब तो आप मेरे से सीधे कनेक्ट हैं, ऐसा, ऐसा लगता है कि आपके साथ प्रत्यक्ष बैठ के मैं पढ़ा रहा हूँ। अब ये थोड़ी दिक्कत है बेटा, मैं इसीलिए कर रहा हूँ कि ये एक बार आपको तो मैंने कल भी शायद शेयर किया था कि ये बेटा क्या कर रहे हैं अपन, ये इसलिए, अ, अभी मैं इस पर लाइव नहीं जा रहा ऐप पर। अच्छा आपको एक खुशखबरी और दे दूँ प्यारे बच्चों, आपकी ऐप बन के तैयार हो गई है Abhyudaya के नाम से। Abhyudaya के नाम से आपकी ऐप बनकर तैयार हो गई है, है ना। और संभवतः मंडे को अपन इसको लॉन्च करके आपको पकड़ा दूंगा मैं। अब देखो ये जो ऐप के लिए मैं इसीलिए आज दिन में बड़ा बिजी था, इसीलिए क्लास बेटा इसको एक्सटेंड करनी पड़ी। अभी जो ऐप बनाई है ना, तो हमारे साथ गांव में चाचा जी साथ में आए हुए थे, उनके साथ बैठ के मैं बातचीत कर रहा था जिनसे अपन ने ऐप बनाई है। तो मेरे चाचा जी मुझे एक कंधे पे हाथ रख के बोल रहे थे, बेटा तू जो है ना, तू भी हमारे पिताजी की तरह गया। देखो हमारे चाचा, हमारे मतलब मेरे पिताजी सब हमारे दादाजी को पिताजी बोला करते थे, तो हम भी पिताजी बोला करते थे। तो बोले कि तू बेटा पिताजी की तरह गया है। वो मतलब मेरे पे टॉन्ट कस रहे थे कि वो भी क्या हमारे थोड़े से सनकी थे।
एक बार जैसे गांव में क्या होती है बेटा, भात देते हैं, जैसे कि भात भरते हैं, है ना, भाई जाते हैं बहन के यहाँ पर, वो शादी ब्याह में भात भरते हैं, ऐसे भात भरना होता है, आपके भी अवश्य होता होगा। तो साहब हमारे दादाजी क्या करते थे कि कोई अड़ी अड़ी हो गई कि भैया कि उस गांव के दूसरे भाई ने किसी बहन को ज़्यादा चढ़ा दी, मतलब सपोज करो सौ रुपये चढ़ा दिया, और दादाजी की क्षमता थी हमारे बेटा चढ़ाने की अस्सी रुपये। अब वो सौ रुपये से भैया कम कैसे चढ़ाते, ये तो मूछ की सवाल की बात आ गई। तो हमारे दादाजी ने क्या किया कि भैया तीन भैंस थी, तीन भैंस बेच दी, और जो पैसे आए, मतलब बेची बात में, लेकिन सौदा कर समझ लिया था कि भैया सौदा करना है, नहीं तो पैसे इकट्ठे नहीं होंगे, और उन्होंने एक सौ दस रुपये का भात भर दिया, कम नहीं होने दिया। अब घर में तो दूध की दिक्कत हो गई, तीन भैंस बिक गई तो ठीक है। वैसे तो उस समय हमारे पास ग्यारह बारह भैंसें थी, लेकिन भैया दिक्कत तो होगी ना। अब ये जो बातें थी ये मेरे से चाचा कह रहे थे कि तू भी सन की है, तो मैंने कहा चाचा जी कोई बात नहीं, सन की है तो सन की है, क्योंकि बेटा वो ऐप है ना वो हल्की नहीं बनी है, वो भारी बन गई है, भारी इन द सेंस बेटा खूब राशि लग गई उसमें। <laughs> तो यही कह रहे थे तू यार पागल है यार, बोले चल कोई बात नहीं तू कर ले, तेरे जैसे जो कर ले काम। तो मैंने वो बना तो दी बेटा, वो ऐप अपनी मंडे को आ जाएगी और उस ऐप को मैं आपको समर्पित कर दूंगा दो दिन बाद मंडे को, और उसको फिर हम यूज़ में ले लेंगे। देखो इनिशियली उसका तो अब मैं उसका यूटिलाइजेशन देख रहा हूँ कि कैसे रहेगा। सारी अपनी लाइव क्लासेस अपन बाद में उसमें कर लेंगे, बस एक बार अपने यूट्यूब पे जो अपना फंडा है ना ये कि भैया एक हज़ार सब्सक्रिप्शन और ये हो जाए, और बाकी अगर उसमें जैसी जैसी अपनी प्रोसेस रहेंगी तो वहाँ भी लाइव क्लास स्टार्ट कर देंगे, किस पर, ऐप पर भी, और जितने भी पीडीएफ हो गए नए उसमें अपने क्लासेस हो गए, ये सब उस पर स्टार्ट कर देंगे। और मुश्किल से बेटा ये ज़्यादा समय नहीं लगेगा, ये पाँच छः दिन का अपना ट्रांजैक्शन फेज़ रहेगा जिसमें आपको ये सारी चीज़ें उपलब्ध हो जाएंगी। और सारी चीज़ों में उपलब्ध में मैं पुनः कह देता हूँ आप सबको बेटा, जो अपनी परीक्षा के चार पिलर हैं ना, ये चारों पिलर हम अपन करेंगे। और जल्दी नहीं, जल्दी से मेरा तात्पर्य है कि नब्बे से सौ दिन में बेटा ये आपको मैं सारी चीज़ें पूरी करवा के दे दूंगा। कौन कौन सी? इकनॉमी, पॉलिटी, ज्योग्राफी और करंट अफेयर्स, ठीक है ना। हिंदी माध्यम के विद्यार्थियों के तरीके से अपन लग के इसको पूरा कर देंगे। ये चारों चीज़ें मैं आपको पक्का पूरा करवा दूंगा, है ना। और ये हम कब कर लेंगे? नब्बे से सौ दिन में कर देंगे। और देखो अतिशयोक्ति तो नहीं, जो मुझे लगता है ना कि क्योंकि अभी तो आपको पता नहीं साहब विकास जी इसमें कैसे करेंगे क्या कराएंगे, लेकिन जो मेरी फीलिंग है ना, जो मतलब मैं आपसे शेयर कर लूँ कि मेरा कोई प्रतिकृति सामने बैठा होता, उसी से मैं बैठ के बात करते हैं, जब बोलते बात करते हैं ना आदमी बड़बड़ाता रहता है आपस में बैठ के, तो यदि सामने मेरा कोई बैठा होता आईने में तो मैं उससे यही कहता कि भाई अपन कराएंगे तो ज़ोरदार, इसमें कोई दो राय नहीं है, है ना। तो मैं अपनी प्रतिकृति से यही बोलूँगा तू कहीं और मत जाना बेटा, तू इसी को कर ले विकास, है ना। कांच में बैठ के बात कर रहा हूँ ना उससे, तो यही कहूँगा कि विकास विश्वास कर ले, तू कहीं और मत जाना, ये चार चीज़ तू यहीं पर कर ले, अच्छे से कर ले, है ना। सौ पचास रुपये का सामान मान ले हमने तेरे को दिया, जो लाख रुपए की उसकी कीमत रहेगी। वैसे तो कीमत रहती नहीं है बेटा इन चीज़ों की, है ना, लेकिन भैया सौ पचास रुपये की चीज़ आपको लाख रुपए की चीज़ दे देंगे अपन, ये मान के चलो।
कहीं जाने की आवश्यकता नहीं है। अपना राहुल, संजीव या दूर शुभम, ऐसे गांवों में बैठे हुए बालक हैं, उनको मैं पक्का कहता हूँ कि बेटा अगले नब्बे दिन तुम्हारे जीवन के तुम याद करोगे, ये पक्की बात है। जैसे इकोनॉमिक्स अपनी चल रही है ना, इसमें कतई अपन बेटा कोई वो घी डालने में कमी नहीं छोड़ रहे मिठाई में, अपनी मिठाई में भरपूर घी जा रहा है, वो भी देसी घी डाल रहे हैं अपन इसमें, अपन इसमें कोई कटौती नहीं कर रहे। क्योंकि बेटा अपना तो उद्देश्य ही नहीं है ना कि एक बार इकोनॉमी करा दी तो बेटा वो इकोनॉमी ऐसी हो जाए स्थायी हमेशा के लिए, है ना, कि भैया करा दी फिर तीन महीने बाद व्यूज़ बढ़ाने के लिए अपने इकोनॉमिक्स में नया फंडा डाल दिया, फिर एक नया डाल दिया, फिर नया डाल दिया, ऐसा काम करना ही नहीं है। अरे भैया कुल मिला के चार तो मेन सब्जेक्ट हो गए, उसको तुम पचास तरीके से करा दो बच्चे को तो बच्चा तो बावड़ा बनेगा ही बनेगा, उसको भी इतनी समझ थोड़ी है, हाँ अभी उसको इतनी समझ थोड़ी है। तो भाई इसको अच्छे से करा देंगे, इसको अच्छे से रिवाइज कर लेना, और मंडे को जब अपनी ऐप आएगी तो तुमसे शेयर करनी है, तुम्हारी ऐप है बाबा, ठीक है। कहाँ थे हम, इसी को क्या बोलते हैं, प्राइम सेक्टर लैंडिंग, और इसको बोलते हैं बेटा 1970 में ये क्या हो गई थी, ये प्रोग्राम चालू हुआ था। अब समझ गए ना प्राथमिकता क्षेत्र। अब मैं आपको बताऊंगा ये प्राथमिकता क्षेत्र होती क्या है। देखो बेटा बैंकों के लिए वैसे ये कह कर कह रखा है बेटा, अब आप कभी न्यूज़पेपर पढ़ोगे ना तो आपको अब आनंद आएंगे कि भैया बैंकों से कह रखा है कि तुम्हारे पास सौ रुपये है ना तो चालीस रुपये कहाँ खर्च करने हैं, प्राइमरी सेक्टर लैंडिंग में करने हैं। किसको, देसी बैंकों को, और विदेशी बैंकों को बोल रखा है बत्तीस, सौ में से बत्तीस रुपये बच्चों उनको इस कहाँ पे खर्च करने हैं, प्राइमरी प्रायोरिटी सेक्टर लैंडिंग में, ठीक है, प्राथमिकता क्षेत्र में आपको ऋण देना पड़ेगा, ये कह रखा है। और मैं अभी जब ये आपका डेटा देख रहा था तो उसमें मैंने देखा कि भैया कल ही एक दिन पूर्व ही अभी अभी घोषणा हुई है कि जो स्टार्टअप आप करते हैं ना, कोई नया स्टार्टअप या नया कोई काम धंधा स्टार्ट करते हैं जो स्टार्टअप श्रेणी में आता है, उसको भी अब प्राइम प्रायोरिटी सेक्टर लैंडिंग में शामिल कर दिया है। ये इंपॉर्टेंट में अभी मैं चाह रहा था बेटा कि ये जो परसेंटेज है ना इसका कोई मुझे इन्फोग्राफिक्स मिल जाए, पर उस समय का भी अभाव था और मुझे एकदम से मिल नहीं रहा था, तो मैंने देखते देखते ये न्यूज़ मिल गई मुझे कि भैया कि नए स्टार्टअप हैं इसको इंक्लूड कर दिया है किसमें, प्रायोरिटी सेक्टर लैंडिंग में। अब आप भैया कोई नवीन काम करना चाहते हैं, नया स्टार्टअप लगाना चाहते हैं ना, तो आपको जो लोन मिलेगा वो किसके अंतर्गत मिलेगा, प्रायोरिटी सेक्टर लैंडिंग के अंतर्गत मिलेगा, है ना। ये नया जोड़ दिया गया, ये भी एक अच्छा क्वेश्चन बन सकता है। अब ये देख लो, जो आप कह रहे होंगे, सोच रहे होंगे सर अब जल्दी से बता दो ये प्राथमिकता क्षेत्र घटक कौन कौन से होते हैं। देखो बेटा इन घटकों को समझ लो, ठीक है, कंपोनेंट्स ऑफ प्रायोरिटी सेक्टर। वैसे आपको ध्यान में आ जाएंगे, ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी, आप सब इनसे अब, अब तो जानकार हो गए हैं एनसीईआरटी पढ़ने के बाद। देखो बेटा जो कृषि है ना, कृषि 1970 से ये कृषि को जोड़ दिया था। क्यों? क्योंकि भैया हमारा चालू 1970 में हुआ है प्राथमिकता ऋणदान कार्यक्रम, क्षेत्र ऋणदान कार्यक्रम। तो 1970 में इसके प्रमुख घटकों में सबसे पहले किसको जोड़ा, कृषि को जोड़ा। किसको जोड़ा बेटा, कृषि को जोड़ा। और बेटा 1996 में क्या किया कि इसके अंतर्गत फूड प्रोसेसिंग, फूड प्रोसेसिंग आप सभी जानते होंगे, कृषि प्रसंस्करण, प्रसंस्करण एवं खाद्य प्रसंस्करण, कृषि का भी और खाद्य का भी, इन दोनों की प्रोसेसिंग को बेटा किसमें जोड़ दिया था? आपके प्रायोरिटी सेक्टर लैंडिंग के अंतर्गत जोड़ दिया था। हाँ, एक बेटा ये जो अंग्रेजी के शब्द बोल रहा हूँ ना, इनको भी अपने जीवन में मेरे साथ साथ उतार लेना, क्योंकि बेटा जब हम आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस मेरे साथ डिस्कस करेंगे ना, तो आपको ध्यान में आएगा सर ये लैंग्वेज जो है ना ऐसी इन्होंने कलिष्ठ बना रखी है कि बड़ी दिक्कत आती है इसको अंडरस्टैंडिंग करने में। तब आपको क्या करना पड़ेगा, उसका इंग्लिश का ट्रांसलेशन देखना पड़ेगा, इंग्लिश में क्या उसको वर्ड को लिखा हुआ है वो देखना पड़ेगा। तो उसके लिए आपको बेटा ये कुछ मूल शब्दावली है, इनको विशेष ध्यान रखना। इसलिए मैं हर आपको ऐसे शब्द की अंग्रेजी में अवश्य उसकी टर्मिनोलॉजी आपसे डिस्कस करता हूँ, है ना। हर शब्द की आपको इसीलिए मैं इंग्लिश की टर्मिनोलॉजी डिस्कस करता हूँ बेटा, उसको विशेष ध्यान रखना, है ना। तो ये जो फूड प्रोसेसिंग है ये भी किसमें आता है, प्रायोरिटी सेक्टर लैंडिंग में आता है, जिसको हम प्राथमिकता क्षेत्र बोलते हैं, है ना। ठीक है बेटा, ये सरकार ने बैंकों को अनिवार्य कर दिया था कि भैया आप जो अब कृषि को लोन देंगे तो अब, और इसमें एक चीज़ और तय कर दी थी कि कृषि के अंतर्गत जैसे प्रायोरिटी सेक्टर लैंडिंग है 40%, इस 40% में से 18% भाग आपको कृषि तथा कृषि एवं खाद्य प्रसंस्करण हेतु आवंटित करना पड़ेगा। किसके लिए? कृषि और फूड प्रोसेसिंग के लिए। मतलब कृषि में किसको और जोड़ दिया, फूड प्रोसेसिंग को भी जोड़ दिया। अब सपोज करो किसी बैंक के पास गांव में 100 रुपये हैं, तो उसको 40% मतलब कि ये जो 40% है, 40% का 18% कहाँ पर देना है? अनिवार्य रूप से आपको कृषि में और ये जो फूड प्रोसेसिंग है इसमें बेटा इनको लोन देना ही देना पड़ेगा, कंपलसरी हो गया। समझ गए? क्लियर? स्पष्ट है? चलो आगे चलो। वैसे मैंने यहाँ लिख दिया है एटीन परसेंट और फोर्टी परसेंट, मतलब टोटल जो हमारा बेटा प्रायोरिटी सेक्टर में हमने देखा देसी बैंकों को 40% लोन देना ही देना है, है ना। तो बेटा 18% 40 में से किसको देना है? आपको कृषि में देना है, समझ गए। और ये हो गया आठ चौक बत्तीस बहत्तर, मतलब कि अगर आपके ये सपोज कर लो 100 में से 40 रुपये तो इसमें चले गए, तो आपके अट्ठारह रुपये आप अट्ठारह परसेंट आपको इसमें से देना पड़ेगा, और अट्ठारह परसेंट आपका कितना हो गया, आठ चौक बत्तीस दो चार तीन बहत्तर, सात रुपये बीस पैसे तो आपको किसमें देने पड़ेंगे बेटा, कृषि में देने पड़ेंगे। क्लियर? क्लियर है? चलो इसी तरीके से बेटा दूसरा कंपोनेंट आता है, दूसरा घटक आता है इसका एमएसएमई, मतलब कि ग्रामीण कुटीर में और लघु उद्योगों में। देखो एमएसएमई तो आप सभी जानते हो बेटा, सूक्ष्म माइक्रो, सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्यम, है ना, एंटरप्राइजेज। माइक्रो लघु हो गया बेटा आपका स्मॉल, एम से हो गया आपका मीडियम और ई से हो गया आपका उद्यम एंटरप्राइजेज। इसमें भी ये बेटा आपको लोन देने पड़ेंगे, सब 40% के अंतर्गत आएंगे। ये सारे हमारे बेटा प्रायोरिटी सेक्टर कहते हैं। दूसरा, मुद्रा की क्रय शक्ति के अनुसार जैसे आपको आवास ऋण चाहिए, देखो बेटा आवास ऋण भी आप जानते हैं, यदि आवास पे आप किसी आदमी को मकान बनाने के लिए लोन देंगे तो अल्टीमेटली उसका जो डायरेक्ट और इनडायरेक्टली इफेक्ट किस पर पड़ेगा, हमारी अर्थव्यवस्था की ग्रोथ पर पड़ता है, ठीक है। अगला, समाज के कमज़ोर समुदाय को, इनको भी हम जो भी लोन देंगे वो भी किसके अंतर्गत आएगा बेटा, प्रायोरिटी सेक्टर में आएगा। अनुसूचित जातियां, एसटी, अनुसूचित जनजाति समुदाय, लघु एवं सीमांत कृषक समुदाय को दिया, अल्पसंख्यक समुदाय को लोन दिया, ये बिलो पॉवर्टी लाइन मतलब निर्धन परिवार के सदस्य या निर्धन परिवार के किसी व्यक्ति को दिया, और अन्य इसी प्रकार के कमजोर समुदाय को लोन देते हैं, तो सारे किस में आएंगे बेटा, प्राथमिक क्षेत्र में आएंगे। अब समझ गए। अब देखो जब हम बाद में एनालिसिस करेंगे ना तो आपको ध्यान आएगा विषय कि बैंकिंग सेक्टर में क्या समस्याएं हैं, तो उसमें से बैंकिंग वाले क्या कहते हैं कि साहब आपने गजब कर रखी है, कहाँ से हम आय करें, 40% तो तुमने बोल दिया प्रायोरिटी सेक्टर में तो, और ये जितने भी क्षेत्र ऐसे हैं ना, ऐसे क्षेत्र हैं कि इनको लोन देने का वापस मिलना बड़ा कठिन हो जाता है। जैसे कृषि में लोन दे दिया, अब कृषि में लोन दे दिया तो राहुल गांधी तो खड़ा होकर बोल देगा ताली बजा बजा के 10 दिन, 1 2 3 4 10 दिन में माफ़, लो गया बैंक पानी में। बैंक क्या बोलेगा, लो माफ़ करा के राहुल गांधी तो वहाँ पे भैया खड़े हो गए, अब क्या करें साहब, हैं। तो बोलते हैं तुम हमसे कहते हो कि भैया आपके बैंक घाटे में जा रहे हैं, अरे 100 में से 40 रुपये तो तुमने हमारे, और 40 रुपये में से भी अगर 40% या 40 रुपये में से भी 8 रुपये तो तुमने सीधे सीधे हमारे डूबत में डलवा दिए हैं, बचा क्या उसमें से, कितना कमाएंगे। 100 पे बेटा दस रु-, दस परसेंट कमाई बहुत अच्छी मानी जाती है, उसमें से यदि 7.2 रुपये जो हमने बात करी वो तो तुमने वैसे ही माफ़ कर दिए, तो कमा के क्या खाएंगे। ये बैंकिंग सेक्टर वाले बोलते हैं ना, लेकिन फिर अपने इसमें काउंटर अपने रिप्लाई भी आते हैं जिनको हम आगे समझेंगे, है ना। ठीक है मेरे प्यारे बच्चों, ये क्लियर है। अब प्रायोरिटी सेक्टर समझ गए ना, बैंक को प्राथमिकता क्षेत्र में आपको अनिवार्य रूप से 40% ऋण देना पड़ता है, है ना। आगे आ जाओ। अब हुआ क्या बेटा, ये जो 1970 में हमने प्रायोरिटी सेक्टर लैंडिंग स्टार्ट किया था ना, तभी अगला जब 1972 आया, 1972 जब आया तब हमने ये differential rate of interest scheme चालू करी थी, जिसको डीआरआई बोलते हैं। ये बड़ा डीआरआई नाम बड़ा फेमस है, इसको ध्यान रखना। अब देखो अंग्रेजी के शब्दावली को अपने जीवन का अब अंग बना लो, है ना। डिफरेंशियल रेट ऑफ इंटरनल और सॉरी इंटरेस्ट स्कीम, क्या? अब देखो शब्द को पकड़ना, हिंदी में भी मेरे प्यारे बच्चे बताऊंगा। देखो डिफरेंशियल से मेरा मतलब है विभेदकारी। क्या है मेरे प्यारे बच्चों? विभेदकारी। रेट से इंटरेस्ट, ब्याज दर कार्यक्रम।
ये तो हो गया अपना क्या, डिफरेंशियल से विभेदकारी, इंटरेस्ट से हो गया ब्याज, रेट से हो गया हमारा दर, और स्कीम से हो गया अपना कार्यक्रम। ये कैसा कार्यक्रम था? विभेदकारी ब्याज दर कार्यक्रम। देखो अब शब्द को समझो, कोई लोड नहीं है, जरूरत नहीं है विकास जी को समझाने की। मतलब अगर हमें नहीं भी पता ना तो हम थोड़ा सा कॉमन सेंस लगा सकते हैं कि बेटा ये ब्याज दर में आप कोई विभेद कर रहे हो। कई बार होता है ना कि घरों में झगड़ा होता रहता है। देखो यूँ समझो, मैं आपको एक बड़ी Practical बात बताता हूँ। जैसे कि आ, ये तो हो गए पिता और ये हो गई माँ, ठीक है ना। अब इनके बच्चे हैं जैसे तीन, कितनी औलाद हैं? तीन औलाद हैं, ए बी और सी। ये तीनों लड़के हैं, ऐसे मान लो आप, लड़के मान लो, है ना, लड़की भी कर देते हैं, एक बच्ची है डी। अब क्या हुआ बेटा, देखो एग्जाम्पल है, इसको अन्यथा मत लेना। देखो हम तो क्या समाज में बहुत घूमते रहते हैं ना, तो हमें खूब ये चीज़ें दिखाई देती हैं। और तुम्हारे विकास जी की तो आदत ही बड़ी ख़राब है, है ना। अब विकास जी के जहाँ भी संपर्क ना बेटा, रसोई तक हैं। भाई साहब को नहीं मालूम होगा रसोई में मिर्ची, चीनी, चाय पत्ती कितनी है, लेकिन हमारी रसोई तक डायरेक्ट पहुँचे, हम बता देंगे कि रसोई में ये कमी है भाई साहब, आपको पता भी नहीं है। मतलब संबंध ऐसे बने, प्रेम संबंध ऐसे बनते हैं भाई कि घर की पूरी तरीके से पूरी देखभाल संभाल पूरी रहती है, है ना। तो बड़ा समाज में कई बार जाते हैं तो एक समस्या खूब देखने को मिलती है। ये सपोज़ करो मतलब बच्चे बड़े हो गए, शादी ब्याह भी हो गए, पोते पोती, इनके दादा, ये दादा और इनके माँ पोते पोती भी हो गए, इनके बच्चों के मतलब बच्चे और इनके और हो गए। तो बड़ा कई बार जैसे पिता की मृत्यु हो गई है ना, तो ये माँ है, है ना, ये माँ है। अब कई बार क्या होता है, पिता की मृत्यु जाती है ना, माँ अपने पिता अधिकतर जो भी अपनी ज़मीन जायदाद होती है ना, माँ के नाम कर जाता है। क्यों? क्योंकि उसे मालूम है कि बेटा अगर माँ के नाम ज़मीन जायदाद नहीं करी तो ए बी सी डी में से भगवान न करे ऐसा कोई संकट आए। लेकिन कई बार क्या देखा जाता है बेटा, ये माँ का ध्यान नहीं रखते। अब इसी इसी बहाने माँ की थोड़ी सुनवाई कर लेंगे कि बेटा सारी जायदाद तो माँ के नाम है, समझ रहे हो। तब क्या होता है, कई बार बच्चे बोलते हैं, क्या बोलेगा ये, कई बार माँ से बोलता है, माँ तू बहुत विभेद करती है, ये जो सी है जो सबसे छोटा है ना, इसको, इस पर तू बहुत ज़्यादा ध्यान देती है, तेरा मन क्या है, बड़ा विभेदकारी मन है, समान रूप से व्यवहार नहीं करती। तो माँ कहती देख बेटा, तू बन गया आई ए एस अधिकारी, बी बन गया आर एस अधिकारी, और सी आज भी किसान ही है। अब इसने नहीं पढ़ाई लिखाई ज़्यादा करी तो अब इसको क्या करें, निकाल देंगे घर से बाहर, तो इसका तो ध्यान रखना ही पड़ेगा अपन को। तो बोला इससे क्या मतलब है, हमारे पास जो ज़मीन जायदाद है वो तो सब बराबर बंटनी चाहिए, चाहे मैं आई ए एस हूँ चाहे आर एस हूँ चाहे कुछ हो, नियम तो यही बोलता है। अब भैया कौन समझाए इन बावड़ी झालरों को कि बेटा वो सी जो है, अगर तुम अपनी जायदाद इस बेचारे आदमी को, बच्चे को दे भी दोगे, इस भाई को दे भी दोगे, तो तुम्हारा क्या बिगड़ जाएगा, हैं। तो ये विभेदकारी बोलते थे। कौन, ये आई ए एस अधिकारी ज़्यादा पढ़ लिया था, ये भी बढ़िया सिविल सर्वेंट बन गया था, तो यही बोला करते थे अपनी माँ से, बहुत विभेद करते हो। ये विभेद शब्द से बेटा ये रियल इंसिडेंट मुझे ध्यान आ गया। तो बेटा इसकी पंच पटलाई करने हम ही गए थे, ठीक है ना, मैं और हमारे एक भाई साहब थे।
तो लेकिन अल्टीमेटली कोई रास्ता निकला नहीं बेटा। क्या होता है, आप किसको कितना समझा लो, जब तक उन्हीं का राम नहीं जागेगा ना तब तक कोई पार पड़ेगी नहीं। फिर ये सी वाले को समझाया कि तू राजी रहे, तू सबसे खुश भी है, तेरे पास कम ज़रूर है लेकिन तू इन, इन दोनों से, इन दोनों भाइयों से बहुत खुश है, है ना। तो तेरा तो एक ही ध्येय होना चाहिए, मस्त रहे, अपना सेहत को अच्छे से बना के रख, और ये तेरे जो दो बच्चे हैं इन दोनों बच्चों को लायक बना ले। अब बेटा ये जो सी है ना, इसमें से एक जो बेटा था और एक बेटी थी, मैं आपको आगे बता दूं, इस बेटे का तो आ, अच्छे एनआईटी कॉलेज में एडमिशन हो गया था। जैसे आईआईटी के बाद जो अच्छे कॉलेज आते हैं वो एनआईटी आते हैं ना। इन ये इसकी आय भी बहुत कम थी, पाँच सात बीघा ही ज़मीन थी इसकी। माँ की तो मृत्यु भी हो गई अब। अब एक्चुअली क्या था, पिता भी सरकारी, इनके मतलब ए बी सी डी के जो पिता थे सरकारी सेवा में थे, तो इस माँ को पाँच हज़ार रुपये पेंशन मिला करती थी, मात्र पाँच हज़ार रुपये पेंशन मिलती थी। तो ये जो ए बी सी डी है ना, ये ए और बी है ना, इसलिए लड़ते थे कि माँ तो सारी पेंशन खर्चा सी पे कर देती है, हम पे नहीं करती। अब इन, इनको कौन समझाए इन पागलों को, इनको शर्म नहीं आई कि एक आई ए एस एक आर एस अधिकारी और तू माँ के पाँच हज़ार रुपये की पेंशन के लिए तुम ऐसी बातें करते हो। और एक बच्ची जो है वो भी बेटा दसवीं शायद ग्यारहवीं में, और वो भी बहुत ब्रिलियंट है, वो भी क्या बहुत ब्रिलियंट है। तो विभेदकारी ब्याज दर कार्यक्रम, हम कहाँ थे, विभेदकारी ब्याज दर कार्यक्रम। देखो सामाजिक बिंदु भी आपको हम साथ साथ समझाते जा रहे हैं, ठीक है। ये तो वैसे तुम सबने देखी होंगी बच्चों, कहीं ना कहीं तुमने भी महसूस करी होंगी सारी बातें। कहाँ थे हम, विभेदकारी ब्याज दर स्कीम। अब इसमें क्या बोला, उन्नीस सौ बहत्तर में बेटा एक नया नया तरीके से कार्यक्रम लेके आए ये। इन्होंने कहा कि साहब देखो आपको क्या करना है कि हमने प्रायोरिटी सेक्टर लैंडिंग तो दे दी, ठीक है ना, लैंडिंग तो दे दी, अब लेकिन इसके अंतर्गत सपोज करो ये चालीस परसेंट में से या जो इस प्रायोरिटी सेक्टर लैंडिंग में लोग आ रहे हैं उसमें से भी लोगों में भी क्या है बेटा, आ, आ, क्या बोलते हैं बेटा, इन लोगों के बीच में भी अंतर बहुत ज़्यादा है, है ना, इनके अंतर बहुत ज़्यादा है। तो इन्होंने बोला कि बैंकों को ये निर्देश दिया कि देखो हम देखते हैं ना पॉवर्टी लाइन में हमने एक ए पी एल बना रखा है, एक बी पी एल बना रखा है, मतलब कि पॉवर्टी लाइन से अबव पॉवर्टी लाइन वाले और ये अपने बिलो पॉवर्टी लाइन वाले, और फिर थोड़े से उनसे ज़्यादा अमीर, इस तरीके से तीन चार कैटेगरी बना रखी है। तो बैंकों ने निर्देश, बैंकों को निर्देश दिया इस कार्यक्रम के अंतर्गत कि देखो बेटा ये जो प्रायोरिटी सेक्टर लैंडिंग है ना, इसका कम से कम एक प्रतिशत अंश किसको जाएगा, निर्धन व्यक्तियों को जाएगा। किसको जाएगा, निर्धन व्यक्तियों को जाएगा। और जो ये निर्धन व्यक्तियों को जाएगा ना, उसको बेटा ब्याज दर कितना लोगे, केवल चार प्रतिशत ब्याज दर पर ही लोन आवंटित करोगे। समझ गए, मतलब पहले तो आपने फोर्टी परसेंट क्या कर दिया, प्रायोरिटी सेक्टर के लिए फिक्स कर दिया। अब इसमें से भी आपने क्या कर दिया कि भैया एक परसेंट जो है ना, एक परसेंट आपको किसको देना है, ये जो बिलो पॉवर्टी लाइन वाले लोग हैं ना, इनको आपको लोन देना पड़ेगा। इनका भी तो सामाजिक उत्थान करना पड़ेगा ना।
तो ये बात आई, तो मतलब आपके 40% में जो प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग में सपोज को रेट, रेट ऑफ इंटरेस्ट थी 9%, ठीक है ना, लेकिन आप इन 9% की जगह इसको 1% लोगों को कितने प्रतिशत दर पे ब्याज दर पे लोन दे रहे हो बच्चों, 4% पे दे रहे हो। तो यही क्या कहलाई थी, विभेदकारी ब्याज दर कार्यक्रम कहलाई थी। समझ गए? और ये वाजिब बात है, अरे भैया निर्धनतम व्यक्ति है, उसकी इतनी क्षमता नहीं है 10% लोन देने की, तो क्यों ना उसको भी तो बेटा सामाजिक समावेशन के अंतर्गत शामिल करो। तो इन्होंने कहा कि प्राइमरी सेक्टर लेंडिंग के अंतर्गत कम से कम एटलीस्ट, इसको आप ऐसे कर लो, ये मतलब कम से कम एक प्रतिशत, एक प्रतिशत अंश निर्धन व्यक्तियों को 4% ब्याज दर पर आवंटित करना ही पड़ेगा। समझ गए? ये क्या कहलाती है? अब आप समझ गए ना क्या होती है बेटा डिफरेंशियल रेट ऑफ इंटरेस्ट। ठीक है, आगे चलें। अच्छा, लेकिन हुआ क्या बेटा, आपकी नरसिम्हन समिति 1, ये जो बेटा हमारे आ, आ, समिति बनी थी किसके लिए, आ, हमारे इन कार्यक्रमों को मूल्यांकन करने के लिए या हमारे वित्तीय क्षेत्र को मूल्यांकन करने के लिए, इसके बारे में पढ़ेंगे। 1 और 2 के बारे में पूरी रिकमेंडेशन मैं आपको बताऊंगा। नरसिम्हन कमेटी 1 और नरसिम्हन कमेटी 2 ने क्या क्या रिकमेंडेशन दी थी, ठीक है। तो नरसिम्हन कमेटी 1 ने जब इसका मूल्यांकन किया इस स्कीम का, डीआरआई स्कीम का, तो उसने क्या बोला कि भाई साहब आपने लागू तो कर दी है लेकिन ये पूर्णतः विफल है, पूरी तरीके से फेल है। कैसे फेल है? तो इसने बताया भी, इसने बताया कि देखो मैडम बात ऐसी है, आपने 1% फिक्स कर रखा है। कितना परसेंट फिक्स कर रखा है? 1% आपको देना है। किस रेट ऑफ इंटरेस्ट पे देना है? 4%, at the rate of 4% आपको इस ब्याज दर पर आपको लोन देना है। लेकिन मैडम आपने कभी मालूम भी किया है कि कितना लोन दिया जा रहा है इस 1% में से? तो नरसिम्हन समिति ने बोला कि साहब हमने जो डेटा देखा ना उसके अनुसार हमें यह मामला मालूम पड़ा कि साहब 1% आप जो लोन देना है, मानो आपको 100 रुपये, ठीक है बेटा, 100 रुपये है, तो आपको इसमें से 1 रुपये जो लोन देना है, है ना, तो आपने कितना लोन दिया होगा? अच्छा खुद ही मन में अंदाज़ा लगाओ कि जो 1% लोन है इसका इन्होंने कितना वितरित कर दिया होगा, है ना। मतलब कि 1% आपको लोन जो देना था उसको कितना परसेंट इन्होंने नीचे लोगों को लोन दे दिया होगा। मन ही मन में सोचो, 1% का मेरा तात्पर्य कि साहब 1% जो सर था वो पूरा 100% दे दिया, मतलब 100% आगे बांट दिया ये लोन जो है, है ना। प्रतिशत में तो समझ जाओ ना, कोई लोड तो नहीं है ना, या पैसे में बताऊँ आपको मैं, चलो मैं आपको पैसे में बता देता हूँ। ये 100 रुपये जो आपको लोन देना था किसमें, ये जो 1% जो लोन है, है ना, 100 रुपये में से आपने पूरे 100 के 100 रुपये आपने यहाँ गरीब निर्धन लोगों को लोन दे दिया, किसके अंतर्गत, विभेदकारी ब्याज दर कार्यक्रम के अंतर्गत। अच्छा, फिर दूसरा एक ऑप्शन आ गया कि सौ रुपये में से इन्होंने साठ रुपये दे दिए। कितने दे दिए? साठ रुपये दे दिए। एक अगला ऑप्शन आ गया सौ रुपये में से आपने दस रुपये दे दिए, है ना। एक ऑप्शन आ गया सौ रुपये में से इन्होंने पाँच रुपये बांट दिए। तो नरसिम्हन कमेटी ने देखा होगा कि भैया देखो इन्होंने कितना रुपये अभी तक बांटा है, तो मुझे मनी मन सोच के बताओ कि जो एक परसेंट में से जिसको मैंने सौ रुपये माना है कितने रुपये इन्होंने बांट दिए होंगे। आपको मालूम पड़ेगा एडमिनिस्ट्रेटिव एफिशिएंसी के बारे में। अभी ये जो बैंकिंग सेक्टर में हल्ला मचा था ना, ये ये इनके पाप जो हुए ना सत्तर साल के, इनके माथे हम लेके चल रहे हैं सबके सब अब देशवासी। तो तुम्हें तुम क्या बोलोगे सर आपने पूछा है तो ज़रूर कुछ ना कुछ तो लोचा है, तो आप क्या बताएंगे? पाँच रुपये दस रुपये बताएंगे मुझे कि सब देखो सौ रुपये में से पाँच रुपये दस रुपये तो बांट ही दिए होंगे इसके अंतर्गत। आपको जानकर बड़ा आनंद आएगा मेरे प्यारे बच्चों, एक रुपये बांटे थे। कितने? सौ रुपये में से एक रुपये इस डीआरआई स्कीम के अंतर्गत बांटे थे। और मैं दावे से कह सकता हूँ बेटा ये जो एक रुपये बांटे हैं ना इन्होंने, और ये एक रुपये ये प्रतीकात्मक रूप में बेटा एक रुपये ध्यान रखना, मतलब सौ रुपये का एक, मतलब पॉइंट जीरो वन परसेंट है ना, पॉइंट जीरो वन परसेंट बांटा था इनने। और मैं गारंटी से कह सकता हूँ ये पॉइंट जीरो वन परसेंट में से भी अपने चहेते लोगों को ही इन्होंने दिया होगा, गारंटेड, ठीक है ना। तो बेटा बैंकिंग इंडस्ट्री कैसे सही ना हो। अब आप जब कभी भी बैंक के बारे में हम बातचीत करेंगे, करंट के बारे में हम देखेंगे ना कि बैंकिंग में बड़ी समस्याएं आ रही हैं, लोन नहीं आ रहे, एनपीए आ रहे हैं, तो मेरे प्यारे बच्चों आप सबको कम से कम ये हिस्ट्री तो मालूम होनी चाहिए ना, कहाँ से दिक्कतें स्टार्ट हुई हैं। पॉइंट जीरो वन परसेंट दिया गया बेटा, क्या करें। देखो भाइयों कैसी विकट स्थिति थी, ठीक है। ये नरसिम्हन समिति ने फिर बोला कि देखो साहब ये एक परसेंट का आप लोगों ने मात्र पॉइंट जीरो वन परसेंट ही लोन डिसबर्स किया है, तो इसलिए इसको क्या कर देना चाहिए, बंद कर देना चाहिए। क्या कर देना चाहिए, बंद कर देना चाहिए। पर भैया ये तो उस समय तो सरकार कोई मतलब ही नहीं था इन सब चीज़ों से, इन सब चीज़ों से उनको कोई मतलब नहीं था कि घाटा हो रहा है नहीं हो रहा है, है ना। तो बेटा ये बंद नहीं किया गया कार्यक्रम। अब बंद नहीं किया गया तो भैया फिर क्या हुआ, ये साल आ गया उन्नीस सौ बानवे। कितने साल बाद की बात है, बीस साल की बात है। अब जो आप टैक्स दे रहे थे ना, तो टैक्स दे रहे थे वो पैसा देख लो आप कहाँ यूज़ में हो रहा था, क्यों दुनिया टैक्स देगी फिर। इसीलिए बेटा आप ध्यान करो, हमारा जो इनडायरेक्ट टैक्स सिस्टम है या डायरेक्ट टैक्स सिस्टम है, उसमें हमारा टैक्स कलेक्शन बहुत लो था। यदि आप प्रतिशत रूप में देखोगे ना, मात्र एक प्रतिशत लोग ही बेटा टैक्स जमा कराया करते थे, है ना। और इस जिस समय की मैं बात कर रहा हूँ उसमें तो एक परसेंट भी नहीं थे। जब हम बेटा टैक्स सिस्टम के बारे में पढ़ेंगे ना, ये सारी बातें मैं आपको विद डेटा बता दूंगा ना। तो बेटा फिर आ गया साल उन्नीस सौ बानवे। कौन सा साल आ गया? उन्नीस सौ बानवे। अब उन्नीस सौ बानवे साल में क्या हुआ, इन्होंने तय किया कि एक काम करते हैं, एक कार्यक्रम चालू करते हैं <coughs> जिस कार्यक्रम का नाम था S H G bank linkage programme. और एस एच जी, इससे मेरा क्या तात्पर्य मेरे प्यारे बच्चों, ये बेटा सेल्फ हेल्प ग्रुप। इन्होंने क्या बोला कि ये जो बेटा विभेदकारी ब्याज दर कार्यक्रम है ना, इसके अंतर्गत इन्होंने थोड़ा सा चेंज कर दिया। इन्होंने बोला कि गांव में काम करो, सेल्फ हेल्प ग्रुप बनाओ अब, है ना, उनको इस कार्यक्रम के अंतर्गत लोन देना स्टार्ट कर दो, है ना। जैसे उन्होंने क्या किया, गांव के जैसे कोई निर्धन व्यक्ति थे दस जने, उनको इकट्ठा किया, उनका एक क्या बना दिया, सेल्फ हेल्प ग्रुप बना दिया। सेल्फ ही हेल्प करके अपने आप को खड़ा करो। देखो ये जो सेल्फ हेल्प है ना, इस ग्रुप से सीख लो तुम, ये बेटा UPSC की परीक्षा भी जब भी पास कर पाओगे सेल्फ हेल्प ग्रुप के माध्यम से। खुद ही करके अपने पे भरोसा करके खेल जाओ, दिमाग में ये मत लाओ कि भैया कोई बहुत तगड़ी परीक्षा दे रहे हैं, तो थोड़ा कूल रहोगे ना तो आसानी से कवर कर जाओगे। बाकी तो प्रारब्ध तो है ही बेटा, कुछ प्रारब्ध तो होता ही है। तो भैया ये दस लोगों को मिला के आपने क्या बना दिया, सेल्फ हेल्प ग्रुप बना दिया। मतलब कि इस कार्यक्रम को जारी तो रखा डीआरआई को, और जारी रखते हुए इन्होंने क्या किया, गरीबों के लिए उन्नीस सौ बानवे में एक कार्यक्रम चालू किया जिसका नाम था self help group bank linkage कार्यक्रम। और इसके अंतर्गत इन्होंने क्या किया बेटा, डीआरआई के तहत जो विभेदकारी ब्याज दर कार्यक्रम है, इसके अंतर्गत गांव के व्यक्तियों को अति अल्प मात्रा में ऋण दिया जाता था, है ना। और वो कैसे दिया जाता था, जब दस गरीबों को इकट्ठा किया, उनका एक सेल्फ हेल्प ग्रुप बनाया और उनको बोल दिया भैया तुम गरीब क्या कुछ काम करोगे। सपोज करो उनसे कह दिया कि तुम भैया मिर्च को कूट के क्या बनाओगे, मिर्च पाउडर बनाओगे, है ना, मतलब कुछ काम तो करोगे ना। अब उसी के लिए बेटा लोन प्रोवाइड करा देंगे एक तरीके से सेल्फ हेल्प ग्रुप को, क्योंकि खुद की मदद कर रहे हैं ना सब मिलके। तो ऐसे इसके तहत सबसे पहले इन्होंने क्या किया, गरीब व्यक्तियों प्लस स्वयं सहायता समूह, इनको संगठित किया और संगठित करके ग्रुप में लोन देना चालू किया। क्या ग्रुप में इनको लोन देना चालू किया। और एक भैया देते कैसे थे, अरे बेटे क्या करते थे, इनका ग्रुप बनाते थे और ग्रुप बनाने के बाद आ, इनको पंचायत में क्या करते थे, सरपंच साहब इसका वेरिफिकेशन करते थे और सरपंच साहब क्या करते थे, इसको मान्यता देते थे कि हाँ साहब ये हमारे यहाँ पे ऐसा सेल्फ हेल्प ग्रुप है, ये चल रहा है। और उसके बाद वहाँ का जो आपके बैच ऑफिस होता था, प्रखंड कार्यालय, है ना, प्रखंड कार्यालय में ये फाइल जाती थी, प्रखंड कार्यालय इसको ओके करता था और फिर कहाँ जाती थी, बैंक के पास ये फाइल जाती थी और बैंक इसको ओके कर देता था, ठीक है साहब डीआरआई के तहत क्या कर दो, इनको लोन दे दो। देखो कुछ हद तक इससे बेटा ये ज़रूर है कि जो पहले हम कार्यक्रम यूज़ में ले रहे थे उससे अधिक कारगर ये नया वाला कार्यक्रम सिद्ध हुआ, अधिक कारगर रहा। कौन सा, ये सेल्फ हेल्प ग्रुप वाला। कौन सा, self help group bank linkage programme. मतलब इन सेल्फ हेल्प जो ग्रुप थी इनको किससे लिंक कर दिया, बैंक से लिंक कर दिया, ठीक है ना, इसीलिए इसको बोलते थे बैंक लिंकेज प्रोग्राम। ये कुछ हद तक उससे डीआरआई जो 1972 में हमने स्टार्ट किया था कार्यक्रम, उससे अधिक कारगर और सक्सेसफुल ये माना गया, है ना। अब जरा अंधों में काना राजा वाली बात है, इसमें भी ध्यान रखना, वो तो बिल्कुल ही ख़त्म था ना, पॉइंट जीरो वन परसेंट ही था, तो ये बेटा बढ़ के पॉइंट जीरो फाइव या बढ़ के वन परसेंट हो गया होगा, समझ गए ना। मतलब अंधों में काना वाला राजा था। अब भैया क्या कर रहे हो आप, मूल्यांकन कर रहे हो पिछले वाले से, तो उससे तो भैया ये क्या था, सफल सिद्ध हुआ था। ठीक है, क्लियर है, चलो बहुत बढ़िया। अब मैं आपसे एक चीज़ और अंतिम डिस्कस कर लूँ, आ, ये टॉपिक ऐसे मान लेना, एक मिनट बच्चों, तू क्यों अटक गया? हाँ अभी तो बैटरी पूरी है, कोई नहीं। फ्री फ्री LOANABLE FUND, ये भी बेटा समझ लो। देखो हम एक एक चीज़ें समझते जा रहे हैं, ध्यान रखो। मुक्त ऋण योग्य निधि, देखो बेटा एक चीज़ समझो, देखो हम कैसे चल रहे हैं, आपको भी ध्यान में आ जाएगा। नोट्स बनाओ ना या सिनॉप्सिस बनाओ तो उसी हिसाब से बनाना। देखो हमने ये स्टार्टिंग किया था सबसे पहले, है ना, <clears throat> हमने इसको बांट दिया था बैलेंस शीट को एक Asset में और एक हमने बांट दिया था बेटा किसमें, लाइबिलिटीज़ में। उसके बाद हमने क्या किया, Asset के बारे में चीज़ें समझी, लाइबिलिटीज़ के बारे में चीज़ें समझी। हमने क्या देखा बेटा, ये Asset के अंतर्गत हमने CRR समझ लिया, हमने SLR समझ लिया, फिर हमने बेटा क्या देखा, प्राइमरी सेक्टर लेंडिंग अभी समझ लिया। फिर अब हम किस पर पहुंच गए बेटा, फ्री LOANABLE FUND में आ गए। मतलब एक एक पॉइंट को हम समझते जा रहे हैं, ध्यान करो। अगर ये बैलेंस <clears throat> शीट का जो शुरू में तुम बना लोगे ना डेटा, मतलब ऐसा इन्फोग्राफिक्स अपने नोट्स में बना लेना और इसको लिखना, तब तुम्हें ध्यान में आएगा बिल्कुल हमने इसके एक एक पॉइंट्स को समझा है। जैसे ओन कैपिटल को समझा, डेप्ट कैपिटल को समझा, जमा पूंजी को समझा, करंट अकाउंट को समझा, बैलेंस अकाउंट को समझा, रिकरिंग अकाउंट को समझा, सावधि खाते मतलब फिक्स्ड अकाउंट को समझा, टायर वन कैपिटल किसको कहते हैं हमने ये समझा, टायर टू कैपिटल किसको कहते हैं ये समझा, और इसके अंदर की बातों को भी बड़े गंभीर और बड़े विस्तृत रूप से हमने समझा। मतलब ये आपका क्या है, अगर आप केवल इस डायग्राम को भी देख लेंगे ना चलते चलते, तो आपको ध्यान में आ जाएगा कि ये सारी चीज़ें हमने समझ ली है। रिकैप कर पाओगे आप अपनी सारी बातों को जो इस चैप्टर में आपने पढ़ी है। तो देखो हमने क्या देखा था कि यदि सौ रुपये Asset है आपकी, उसमें CRR जैसे सपोज करो पाँच रुपये आपने कहाँ रख दिए, आरबीआई में जमा करा दिए, कितने रुपये बच गए, पचानवे रुपये बच गए। पचानवे में से भी SLR जिसको सांविधिक नकदी अनुपात बोलते हैं, Statutotry Liquidity Ratio बोलते हैं, उसके अंतर्गत पच्चीस रुपये आपने अपने बैंक में रख लिए प्रतिभूतियों के रूप में, और ये आपने कैश के रूप में जमा कराए थे। देखो शब्द में लिखा हुआ है किसको, आरबीआई को। अब आपका LOANABLE FUND कितना बच गया, सत्तर रुपये बच गया। कल हमने समझा था कि CRR में कम होना बढ़ना, SLR में कम होना बढ़ना, उससे LOANABLE FUND से क्या हमारी अर्थव्यवस्था पर प्रभाव पड़ता है, कल अच्छे से समझा था ना। अच्छा अब देखो आज हमने समझ लिया प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग के बारे में। प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग में हमने देखा कि भैया अट्ठाईस रुपये जैसे यदि आपने इसमें निकाल दिए, सत्तर का बेटा चालीस परसेंट कितना हो गया, अट्ठाईस हो गया ना, चालीस परसेंट हम प्रायोरिटी सेक्टर में डालते हैं, तो बेटा अट्ठाईस रुपये हमने प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग के लिए निकाल दिया। तो जो हमारे पास अब जो लोन बचा, जिसको बैंक चाहे जहां पर अपने लाभ के अनुसार जिसको भी लोन देना चाहे दे सकता है, वो कितने रुपए हो गए बेटा? बयालीस रुपये हो गए। ठीक है प्यारे बच्चों, ये बयालीस रुपये हो गए। तो अब फ्री LOANABLE FUND को भी हाथों हाथ देख लेते हैं, तो क्या होगा बेटा, ये हमारा पूरा बैलेंस शीट वाला एक एक बिंदु बैंकिंग से संबंधित पूरा हो जाएगा, है ना। चिंता मत करो, बैंकिंग में भी और कई छोटी छोटी बातें आएंगी और मौद्रिक नीति को भी हम इसी के साथ जोड़ते हुए पढ़ेंगे। आप चिंता मत करो, है ना, कि इसमें हम भरपूर कंपाइलेशन करके अच्छे से चीज़ें समझ लेंगे। कहाँ पर थे अब अपन? फ्री LOANABLE FUND में थे, ठीक है। चलो अब इसको समझ लेते हैं, फ्री LOANABLE FUND को समझ लेते हैं। ये तो समझ में आ गया ना कि फ्री LOANABLE FUND क्या था। फ्री LOANABLE FUND यही है कि देखो परसेंटेज ऑफ एनडीटीएल, एनडीटीएल भी हमने समझा था, ये क्या था? CRR plus SLR plus priority sector lending, है ना। ये जो बचेगा आपका, मतलब इसमें से माइनस कर देंगे ना, ये माइनस कर देंगे तो आपका क्या बच जाएगा? फ्री LOANABLE FUND बच जाएगा, ठीक है ना। क्लियर है बेटा। और एनडीटीएल आपको मालूम है, जीडीटीएल में से आपका इंटर बैंकिंग, ये जो लिंकेज, ये इंटर बैंकिंग जो अपने पास लोन होता है, इसको घटा देंगे तो क्या बच जाएगा आपका? एनडीटीएल बच जाएगा, net demand and term liability. यहाँ तक तो स्पष्ट है ना। तो ये आपके पास क्या बच गया? फ्री LOANABLE FUND बच गया। ये कितना रुपये बच गया था, हमने क्या देखा, ये बेटा सत्तर में से प्रायोरिटी सेक्टर के अपने अट्ठाईस रुपये चले गए, पीएसएल के चालीस प्रतिशत जो हमने देखे थे ये चले गए, सात चौक अट्ठाईस होते हैं, ध्यान रखना यहाँ से अट्ठाईस आया, तो कितने रुपए बच गए? दस में से आठ गए दो, और छः में से दो चले गए तो कितने? बयालीस रुपये। कितने रुपए बच गए? तो हमारे पास बेटा फ्री LOANABLE FUND के रूप में कितने रुपए बचे हुए हैं? बयालीस रुपये बचे हुए हैं, ठीक है ना। अब ये बेटा इसके बारे में भी थोड़ा सा समझ लो, फ्री LOANABLE FUND के बारे में, ठीक। अगर मैं इसको शब्दों में कहूँ तो कैसे कहूँगा कि किसी बैंक के निवल मांग एवं आवधिक देयता का वह प्रतिशत अंश जो नकद आरक्षित अनुपात, सांविधिक तरलता अनुपात तथा प्राथमिक क्षेत्र ऋणदान योजना के वित्तीय प्रावधानों के बाद, ये जो वित्तीय प्रावधान आपने किए ना, इन वित्तीय प्रावधानों के बाद बैंक के नियंत्रण में शेष रह जाता है, बैंक के नियंत्रण में शेष रह जाए उसी को आप क्या बोलोगे? फ्री LOANABLE FUND बोलोगे। स्पष्ट है मेरे प्यारे बच्चों यहाँ तक, है ना? ठीक है। अब देखो ध्यान करना, ये जो बड़ा फ्री LOANABLE FUND है ना, बैंक में एक सर्वोच्च अथॉरिटी होती है जिसको हम बोलते हैं निदेशक मंडल। क्या बोलते हैं? ये जितने भी महत्वपूर्ण फैसले हैं ना, ये निदेशक मंडल ही लेता है। अब जो फ्री LOANABLE FUND है ना, इस फंड का कैसे कहाँ यूज़ करना, ये सारा डिसाइड कौन करता है? ये निदेशक मंडल ही करता है। तो इनके ये फ्री होते हैं, जचे कि जहाँ पर हम लोन देंगे अपने हिसाब से, लाभ के हिसाब के लिए, ठीक है। चलो अब इसमें कुछ दो तीन बातें समझो।
आप जानती हो बेटा, जब अपनी 1991 में अपनी नई इकोनॉमिक पॉलिसी आई थी, मतलब आर्थिक सुधार अपने किए थे 1991 में, उससे उस समय क्या होता था बेटा, जो CRR और SLR था ना, ये आप सब जानते हैं अधिक हुआ करता था। और अधिक होने की वजह से क्या होता था, LOANABLE FUND आपको कम प्राप्त होता था, जिसकी वजह से प्रोडक्टिविटी या ग्रोथ रेट हम बढ़ा नहीं पाते थे अपनी, है ना, ये प्रभावित होती थी। क्योंकि बेटा बाजार में लोन देने के लिए पैसा ही कम है तो बैंक कहाँ से देगा, ठीक है ना, कहाँ से देगा, समझ गए। अब आगे देखो बेटा, ये चीज़ समझ गए। अब हुआ क्या बेटा, जब कम ऋण प्राप्त हुआ करता था तो जब भैया कम प्राप्त होगा तो ये भी जो गैर प्राथमिकता क्षेत्र हैं इनको तो प्राप्त कम हो ही रहा है, साथ ही साथ बेटा अपने प्रायोरिटी सेक्टर को भी कम लोन प्राप्त होता था। क्लियर है ना, क्लियर। मतलब कि आपके CRR और SLR के अधिक होने के कारण हमारा जो प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग है और साथ साथ जो गैर प्राथमिकता क्षेत्र है इनको क्या होता था, कम ऋण मिल पाता था। इस प्रकार दोनों जगह ही निवेश की मात्रा, इन्वेस्टमेंट की मात्रा, CRR ज़्यादा, SLR ज़्यादा, ठीक है। इससे क्या प्रभाव पड़ा बेटा, हमारा जो प्रायोरिटी सेक्टर है, मतलब प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग है और ये नॉन प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग है, इसको बेटा गैर प्राथमिकता क्षेत्र बोलेंगे। इन दोनों को भी क्या मिलता था, कम लोन मिलता था। इसको यूँ कर दो, LOANABLE FUND कम, है ना, ये बीच में। अब LOANABLE FUND कम मिलता था तो प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग में भी और नॉन प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग में भी इनको भी कम लोन प्राप्त होता था। और कम लोन प्राप्त होता था बेटा इनमें क्या निवेश भी कम हुआ करता था, और निवेश कम होता था तो बेटा देश की ग्रोथ तो वैसे ही नीचे जानी है। समझ गए मेरे प्यारे बच्चों, क्लियर है यहाँ तक। और इसी कारण से बच्चों उस समय की जो हमारी ग्रोथ रेट थी ना, वो चार से पाँच परसेंट ही बनी हुई थी। पैसा ही नहीं है, अरे भैया पैसे से पैसे कमाए जाएंगे, बाजार में पैसा ही नहीं है, तो चार से पाँच परसेंट ही हमारी ग्रोथ रेट, जिसको हम संवृद्धि दर बोलते हैं, वह बनी हुई थी। स्पष्ट है मेरे प्यारे बच्चों। अच्छा मैं आपको इसको ना उदाहरण से और बता देता हूँ, क्या एक उदाहरण से और समझ लो, एग्जाम्पल से। बेटा Abhyudaya के, Abhyudaya के जितने भी बच्चे हैं उनका सबको अच्छे समझ में आ जाना चाहिए ना, हल्के कैसे पड़ जाए वो ना, सवाल ही पैदा नहीं होता। 1991 में यूँ मान लो जो आपका CRR था और SLR था, सपोज कर लो ये था साढ़े चौदह परसेंट, कितना था साढ़े चौदह परसेंट, और ये था मेरे प्यारे बच्चों साढ़े अड़तीस परसेंट, ये कितना हो गया पाँच पाँच दस और ये आठ और चार बारह, अच्छा ये हो गया बेटा तिरपन परसेंट, कितना हो गया तिरपन परसेंट। अब आप सभी जानते हैं सौ रुपये यदि बैंक के पास हैं, तिरपन परसेंट तो हमने CRR और SLR में रख दिया, तो कितने बच गए आपके पास, सैंतालीस परसेंट पैसा बच गया, ठीक है ना। अब ये सैंतालीस परसेंट का भी हमें चालीस परसेंट तो प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग में डालना होता है, तो बेटा ये सैंतालीस का हमने चालीस प्रतिशत प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग में डाल दिया, तो ये कितना बच गया सात चौक अट्ठाईस, दो हासिल सात चार चौक सोलह, अट्ठारह पॉइंट आठ, कितना बच गया अट्ठारह पॉइंट आठ। तो आपको किसके लिए चले गया, प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग के लिए चले गया। समझ रहे हो ना मैं लिख रहा हूँ आपको ये। तो बेटा ये जो आपके सैंतालीस रुपये थे ना, ये जो सैंतालीस परसेंट बच गए, इसमें से आपने प्रायोरिटी सेक्टर के अट्ठारह पॉइंट आठ माइनस कर दिए तो कितने बच गए, अट्ठाईस पॉइंट दो रुपये बच गए। ये क्या है आपका फ्री LOANABLE FUND है। ये क्या है मेरे प्यारे बच्चों? फ्री LOANABLE FUND है। कौन सा? अट्ठाईस पॉइंट दो रुपये। कैसे आए समझ गए कि भैया CRR में आपने ये पैसा रखना था, SLR में आपको ये पैसा रखना था, कितना रखना था? तिरपन रुपये। सौ रुपये आपके पास टोटल था, तिरपन रुपये आपने बचा लिए, तो आपके पास कितने रुपए बच गए? सैंतालीस रुपये बच गए। अब सैंतालीस रुपये में से भी सरकार ने कह रखा है कि भैया चालीस प्रतिशत तो आपको कहाँ देना है? प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग में भैया लोन देने हैं। अब प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग के आपने अट्ठारह पॉइंट आठ रुपये कम कर दिए, किसमें से? सैंतालीस रुपये में से। अब कितने बच गए? अट्ठाईस पॉइंट दो रुपये आपके पास बच गए। और यही मेरे प्यारे बच्चों क्या कहलाता है? फ्री LOANABLE FUND कहलाता है। क्या कहलाता है? फ्री LOANABLE FUND कहलाता है। स्पष्ट है, ठीक है ना। अब मेरे बच्चों एक सिनेरियो और देखो, एक सिनेरियो और देखो, ये नाइनटीन नाइनटीन वन की थी, फिर बाद में हमने बेटा इसको कम करना स्टार्ट कर दिया था। देखो अब हमने CRR जैसे कर दिया छः परसेंट, क्या कर दिया? छः परसेंट। पहले कितना था? साढ़े चौदह। और SLR हमने कर दिया, SLR सपोज करो साढ़े अड़तीस था ना, ये साढ़े अड़तीस था, इसको हमने बेटा कर दिया अट्ठाईस पॉइंट दो परसेंट, ठीक है। तो ये कितना हो गया मेरे प्यारे बच्चों? इसको हमने जोड़ा तो नहीं अट्ठाईस नहीं, इसको और भी कम कर दो बेटा, जिससे हमारी कैलकुलेशन ठीक हो जाएगी। इसको अपन कर देते हैं चौबीस परसेंट, तो ये आ गया बेटा तीस परसेंट। कितना आ गया? तीस परसेंट। अब वही बात करो, समझो बची हुई राशि निकालते हैं, सौ में से तीस परसेंट हमारे ये चले गया तो कितना बच गया हमारे पास बेटा? सत्तर बच गया। और हम सभी जाते हैं सत्तर में से आपको चालीस परसेंट किसके लिए निकाल के रखना है? प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग के लिए निकाल के रखना है। तो बेटा सत्तर का चालीस परसेंट सात चौक अट्ठाईस, या अट्ठाईस आपके क्या आ गया आपका ये प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग के लिए भैया पैसा या परसेंटेज जो भी आप मानो निकाल के रखना है। अभी किसमें से निकल जाएगा? सत्तर में से अट्ठाईस रुपये ये चले गया, तो ये जो बयालीस रुपये आपके पास आया ये बच गए अपने पास फ्री LOANABLE FUND। अब मेरे प्यारे बच्चों ये देखो, ये आपने CR और SLR कम किए तो कम करते ही आपका फ्री LOANABLE FUND कितना हो गया? बयालीस रुपये हो गया, ठीक है। और यहाँ आपने कितना बच रहा था? ये अट्ठाईस पॉइंट दो रुपये बच रहा था। नाइनटीन नाइन्टी वन में फ्री LOANABLE FUND बैंक के पास बच रहा था अट्ठाईस पॉइंट दो रुपये या परसेंटेज, और अब कितना बच रहा है? बयालीस रुपये बच रहा है। तो भैया पक्की बात है कि भैया ये बयालीस रुपये अब निवेश होगा हमारी अर्थव्यवस्था में, तो ग्रोथ तो होनी होनी है। समझ गए? क्लियर है बेटा? चलो इसमें एक चीज़ अंतिम और मैं आपको बोल दूं कि भैया नाइनटीन नाइन्टी वन में जो वित्तीय सुधार के लिए हमने कमेटी गठित करी थी, नाइनटीन नाइन्टी वन में वित्तीय सुधार के लिए जो हमने बेटा कमेटी गठित करी थी, उस कमेटी का क्या नाम था? नरसिम्हन कमेटी। नरसिम्हन समिति, ठीक है ना। और 1992 में इसने अपनी रिपोर्ट सबमिट कर दी थी। रिपोर्ट कब दी थी इसने? 1992 में दी थी। बेटा कई बार बड़े अच्छे क्वेश्चंस आते हैं, पब्लिक एड में खूब आया करते थे कि भैया कोई कमेटी बनी, कब तो फॉर्म हुई, मतलब कि कब तो बनी और उसने रिपोर्ट कब दी, ये कई बार क्वेश्चन आता था। सपोज करो आपसे ये क्वेश्चन आ जाए कि नरसिम्हन समिति ने रिपोर्ट सबमिट करी, ये प्रश्न आ गया और ऑप्शन दे दिया आपको 1991, 1992, 1993, 1993 और 1990। तो कई बार क्या होता है जल्दबाजी में बेटा हम इसी को लगा के आते हैं कि हमें मालूम है कि भैया कमेटी बनी है 1991 में। नहीं, ये पूछ रहा है कि आपने रिपोर्ट कब सबमिट करी है। ये क्या पूछ रहा है मेरे प्यारे बच्चों, रिपोर्ट कब सबमिट करी है। तो रिपोर्ट तो सबमिट कब करी है इसने? 1992 में। कोई भी कमेटी हो ना बेटा, उसका विशेष रूप से दो चीज़ों का ध्यान रखना कि वो कमेटी बनी कब थी और उन्होंने रिपोर्ट कब सबमिट करी। देखो हम जब पंचायती राज पॉलिटी में पढ़ेंगे ना, तो पंचायती राज के लिए जितनी भी कमेटीज़ बनी है ना, उसमें आपको इन दोनों पक्षों को ध्यान रखना पड़ेगा कि बेटा फॉर्म कब हुई और उन्होंने रिपोर्ट कब दी, ठीक है। तो भैया हमने देखा कि 1991 में वित्तीय सुधार के लिए एक कमेटी बनी थी जिसका नाम था नरसिम्हन समिति। उन्नीस सौ बानवे में उसने अपनी रिपोर्ट सबमिट करी और सुझाव दिया कि CRR, देखो इसके सारे मैं सुझाव आपसे वैसे डिस्कस करूंगा ना, फर्स्ट के भी और सेकंड के भी, ठीक है ना, फर्स्ट के भी और सेकंड के भी, कि भैया CRR और SLR को बहुत ज़्यादा है और अत्यधिक होने की वजह से, यह अत्यधिक होने की वजह से हमारी अर्थव्यवस्था की प्रगति में क्या हो रही है, बहुत बाधा आ रही है। अर्थव्यवस्था की प्रगति में आपको क्या आ रही है, बाधा आ रही है। तो इन्होंने बोला इसलिए इसे क्रमबद्ध रूप से कम करो। किसको? CRR और SLR को धीरे धीरे क्या करो मेरे प्यारे बच्चों, कम करो। समझ गए ना। फिर बेटा 2006 और 2007 में हमने देखा ही था कि इनके ऊपर से हमने संसदीय नियंत्रण समाप्त कर दिया था। कल आपको समझाया था ना 2006 और 2007 में, कल का, हम्म, ये तो आज का ही है ना, देखो कहाँ था, हाँ CRR SLR में देखने पड़ेगा ना, वो मैं इसलिए दिखा रहा हूँ कि आपको याद आ जाए। देखो हमने देखा ही था 6 और 7 में हमने क्या देखा बेटा, इनका संसदीय नियंत्रण इन पे समाप्त कर दिया था, कर दिया था ना। तो बेटा ये नरसिम्हन समिति है ना, इसी ने बोला था कि भैया क्रमबद्ध रूप से इसको कम करो, क्रमबद्ध रूप से इसको कम करो S C R और SLR को। और धीरे धीरे हमने कम किया और इसी के अंतर हमने क्या देखा, 2006 और 2007 को हमने क्या देखा, इन पे संसदीय नियंत्रण समाप्त कर दिया। अब संसद तय नहीं करेगी, अब कौन तय करेगी, आरबीआई तय करेगी। कौन करेगी? आरबीआई की नीतिगत स्वायत्तता। आरबीआई की, आरबीआई की मेरे प्यारे बच्चों नीतिगत स्वायत्तता तय कर दी।
मतलब नीतिगत स्वायत्तता में वृद्धि कर दी। ठीक है, तो बेटा आज का हमारा ये एक पार्ट पूरा हो गया है। अब बैंकिंग और वित्तीय प्रणाली में हम आगे चलेंगे और उसके अंतर्गत बेटा निवेश के बारे में समझेंगे और लीबोर करके मीबोर करके होता है वो समझेंगे, प्रतिभूतियों को हम समझेंगे, समझ गए। और साथ ही साथ फिर हम समझेंगे बेटा एक कैश क्रेडिट अकाउंट होता है उसको भी समझेंगे। और उसके बाद हम किस पे कूद जाएंगे, मौद्रिक नीति पे कूद जाएंगे। देखो बैंकिंग और ये जो मॉनेटरी पॉलिसी है ना बेटा, दोनों अटैच्ड हैं, इनको अलग अलग करके हम नहीं समझ सकते हैं ना। और उसमें शेयर्स मार्केट और अन्य जितने भी चीज़ें हैं वह भी समझेंगे, बैंक कितने कितने प्रकार के होते हैं वो भी समझेंगे, नरसिम्हन समिति के दोनों जो फर्स्ट और सेकंड है उनको भी समझेंगे, और मौद्रिक नीति को तो हम बहुत अच्छे से समझेंगे ही समझेंगे। मतलब अभी काफ़ी चीज़ें करनी है, इसको आराम से कर लो बेटा, एक बार समय निकल जाता है, ढंग से हो जाएंगी तो ठीक है। और मैं पुनः कह रहा हूँ, जो भी बच्चे इसको देख रहे हैं ना तो भैया एक तो पूरा देखें और जल्दी में छोड़ छोड़ के भागे नहीं। अब जिसने पुराने लेक्चर नहीं देखे हैं वो देख लें। देखो बैंकिंग के तो एक लेक्चर स्टार्टिंग का जो है वो भी मैं आज अपलोड कर दूंगा अपने Abhyudaya करके चैनल पर, और बाकी ये सारे भी अपने डेटा इसमें डाल ही दूंगा मैं आपको, है ना। और आप सभी ध्यान रखना, अपना Telegram Channel क्या है, Telegram Channel at the rate P R A T H A M R A N K. और whatsup number अपना क्या है, nine two six nine, nine two six nine नहीं बेटा, whatsup number अपना है eight six one nine zero five nine seven five nine. इस पर आप मुझसे बेटा अपना मैसेज छोड़ देना, मैं पक्का आपसे संपर्क कर लूँगा। ये सभी बच्चे जानते हैं कि एक बार इसका मैसेज आ गया उसका विकास जी से संपर्क अवश्य होता है। <laughs> चलिए आज का इसको बेटा मैं अभी अपलोड कर देता हूँ फटाफट, आठ बजे इसको देख लेना। और कल और परसों दो दिन तुम्हारा रिवीजन का दिन रहेगा। क्या दो दिन तुम्हारा पक्का रिवीजन का दिन रहेगा। और दो दिन के बाद में आपके लिए मैं क्या-क्या लेके आ जाऊंगा, आप सभी मेरे प्यारे बच्चों के लिए प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर डिस्कस करना स्टार्ट कर देंगे, और मैं करंट अफेयर्स का जो सेशन है वह भी स्टार्ट कर दूंगा, और पॉलिटी भी हम स्टार्ट कर देंगे। देखो सैटरडे संडे का मेरा ये प्लान है कि एक्चुअली क्या है बेटा, जो अपना पूरा मैटर था ना एनसीईआरटी वाला, वो अपना पड़ा हुआ था अनअकैडमी पर, है ना, ठीक है। अब अनअकैडमी पड़ा हुआ तो मैं सोच रहा हूँ उसको पूरे मैटर को आपको एक साथ ही बड़ा एक वीडियो दे दूँ नौ दस घंटे का, दो दिन अपना कैसे भी करके मैराथन उसको करा करूँ के, जिसमें क्या कोई नवीन बच्चे जुड़ते हैं तो एनसीईआरटी का भी कर लें, क्योंकि एनसीईआरटी से मेरा बड़ा हार्दिक प्रेम है, वही तुम्हें मेंस में आंसर राइटिंग में बड़ा मदद करने वाला है, है ना। उसकी भाषा, उसकी शैली, उसकी शब्दावली आपको बहुत मदद करेंगे। और बिल्कुल लोड मत लेना, हिंदी मीडियम के बच्चे नहीं हो रहे, ये नहीं हो रहे, तुम्हारे बस में है क्या? तुम्हारे जो नियंत्रण का क्षेत्र है ना, बस उसी को नियंत्रण के क्षेत्र को काबू में रख लो, बाकी जो चीज़ तुम्हारे हाथ में नहीं है उसके लिए लोड लेने की कतई आवश्यकता नहीं है, समझ गए? मस्त रहो, चुस्त रहो और अच्छे से ये करते रहो। और भैया ये आप ही का चैनल को खूब बढ़ाते चलो, जितना बढ़ेगा ना तो पक्का मान के चलना हम इसमें क्रांति ला के दिखा देंगे। मेरा तो बेटा यही मन में यही इच्छा है कि जो भी बालक आईएएस की तैयारी करे, गांव देहात दूर बैठ के करे, ऐसे बालक जो ठीक है, जिनकी आर्थिक स्थिति सक्षम नहीं है वह सब इसका इस्तेमाल कर पाएँ। और उसमें बेटा मूल रूप से मेरा मानना है कि दस ग्यारह रुपये भी वो दे देंगे ना, तो उससे क्या होगा कि उनको तैयारी मैं पूरी दे दूंगा, समझ गए, वो पूरी की पूरी इसको दे देंगे अपन, समझ गए। लाखों रुपए में नहीं, मात्र सैकड़ों रुपए में अपन काम कर देंगे सारा उनके लिए। चलो ठीक है मेरे प्यारे बच्चों, इसको देख लेना, कर लेना, और अन्य कोई भी समस्या हो तो मुझसे बात कर लेना। ठीक बेटा, शुभ रात्रि। और आपको संध्या के बाद, अभी मैं तो संध्या में बना के अपलोड कर रहा हूँ, पर तुम्हारे लिए तो रात्रि हो जाएगी, तो शुभ रात्रि। और कल और परसों रिवाइज कर लेना, एक बात अवश्य मान लेना, बिना रिवीजन बिना नोट्स बनाए सब बेकार हो जाएगा। ठीक है बच्चों, चलो।